सर्दियों के मौसम में बनने वाली ये हरी सब्जी सोया मेथी, यदि आप एक बार हमारे तरीके से बना लेते हैं दोस्तों तो मुझे यकीन है आप बार बार इसी तरीके से बना हुआ सोया मेथी पसंद करेंगे। ये जो सकरी पत्ती वाला है सोया और चौड़ी पत्ती वाला मेथी है, तो सबसे पहले हम इसे अच्छे से धुल करके एक घंटे के लिए रख देंगे ताकि इसका सारा पानी निकल जाए, बिल्कुल गीला ना रहे। उसके बाद हम दोनों को मिला करके कुछ इस तरीके से काट लेंगे बारीक बारीक। दोनों को मिला करके पकाना है, तो हमने इन्हें अलग अलग नहीं काटा है, साथ में मिला करके काट लिया है। ये देखिए बिल्कुल भी गीला नहीं है, इसका सारा पानी निकल जाने के बाद ही हम इसको काटते हैं। तो चलिए इसे साइड में रख देते हैं। अब गैस को जलाते हैं और कढ़ाई में कुछ मसाले पहले भून लेते हैं। थोड़े से मूंगफली के दाने, 10 से 12 लहसुन की कलियाँ, दो हरी मिर्ची और तीन लाल मिर्ची। अब इन सबको मध्यम आंच पर भून लेंगे। ये भुन गया है मसाला, तो इन्हें बाहर निकाल लेंगे और इसी गरम कढ़ाई में चार चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। अब गरम तेल में थोड़े लहसुन कटे हुए बारीक और साथ में हरी मिर्ची भी हमने डाली है। ये फ्राई हो गए हैं बढ़िया से। तो एक चम्मच दरदरा कुटा हुआ साबुत धनिया और एक चम्मच जीरा। उसके बाद इसमें तीन आलू डालेंगे इस तरीके से कटे हुए। आंच को तेज़ कर देंगे और एक मिनट के लिए आलूओं को भून लेंगे। भूनने से बहुत अच्छी खुशबू आती है आलूओं में और ये थोड़े थोड़े से पकने भी लगते हैं। तो अभी आलू हमने भून लिए हैं। अब इस पर हम एक मिनट के लिए ढक्कन लगा देते हैं और आंच को मध्यम कर देते हैं। इधर हमने ये जो मसाला भून कर रखा था तो थोड़ा सा ठंडा हो गया है, तो अब हम इन्हें इस तरह से कूट लेंगे। ये मसाला हमें दरदरा पीसना है, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है। चाहे तो सिलबट्टे पर भी इसे पीस सकते हैं। अभी जो धीमी आंच पर आलू पक रहा था तो इसे भी चेक कर लेंगे, क्योंकि ये आलू बहुत ज़्यादा नहीं पकाने हैं, बस पचास परसेंट ही आलू को हमें पकाना है। तो ये देखिए आलू को जब बहुत इस तरीके से ज़ोर से दबाते हैं तो ये थोड़ा सा कटने लगा है। तो अभी हम इसमें नमक डाल देते हैं और थोड़े मसाले जाएंगे, जिसमें हल्दी पाउडर और एक चम्मच हमने सफ़ेद तिल लिया है। अभी इसे मिला लेते हैं, क्योंकि ये सूखे मसाले हैं तो जलने लगेंगे, तो इन्हें मिक्स कर लेंगे। नमक मिलाने से इसमें थोड़ा सा पानी भी आ जाएगा, हल्का हल्का छूटने लगता है। डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर अब ये सूखे मसाले जले नहीं तो उसके लिए फटाफट से हम इसमें कटा हुआ सोया मेथी डालेंगे। थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, पूरा एक साथ नहीं डालना है। और तेज़ आंच पर आलू मेथी को इस तरीके से भूनते रहना है ताकि इसमें बहुत ज़्यादा पानी ना निकले। वैसे जब ये अच्छे से सूख गया था उसके बाद ही हमने इसे काट करके लिया है तो इसमें ज़्यादा पानी नहीं छूटेगा, पर हरी सब्जी में पानी ज़्यादा होता है तो आँच को तेज़ रखेंगे और फिर से हम सोया मेथी इसमें डालेंगे। जैसे डालते हैं और तेज़ आंच पर भूनते हैं तो इसका पानी तुरंत जलने लगता है और ये मात्रा में बहुत ही कम हो जाता है। ये देखिए अभी इतना सारा था, तो जैसे जैसे इसको हम भून रहे हैं इसकी मात्रा कम हो रही है। आलू और सोया मेथी सारा हमने मिक्स कर लिया है। अब आंच को मध्यम करके एक मिनट ढक देंगे, क्योंकि जो इसमें डंठल है मेथी और सोया के, उसको पकाने के लिए बस एक मिनट के लिए ढक्कन लगाना है। तो ये देखिए आलू पूरी तरीके से पक गया है और सोया भी पक गया है। अगर आप इसे बहुत ज़्यादा पकाना चाहते हैं तो भूनते हुए पकाएं, पर ढक करके ना पकाएं। अब इसमें हमने जो कूट करके मसाला रखा था दो चम्मच, उसे मिला दिया है। तो अभी हम आँच को तेज़ कर लेंगे और इसे भूनते हुए पकाएंगे ताकि ये थोड़ा सूखा हो जाए। ज़्यादा गीला खाना अच्छा नहीं लगता है। तकरीबन एक से डेढ़ मिनट हो गया है तेज़ आंच पर इसे भूनते हुए। अब हम आंच को बंद कर देंगे। मसाला इसमें अच्छे से मिक्स हो गया है। आलू, सोया, मेथी सब कुछ बढ़िया से भून करके पक गया है। तो चलिए अब इसे रोटियों के साथ में सर्व कर लेते हैं। शाम के खाने में या फिर दोपहर के खाने में आप इस सब्ज़ी को बनाइए, बहुत ही अच्छा स्वाद आता है और बहुत ही इसकी खुशबू लाजवाब होती है। सो Friends, हमारी आज की सोया मेथी आलू की सब्ज़ी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और रेसिपी ज़रा सा भी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि आगे भी आपको इसी तरह की लाजवाब रेसिपी देखने को मिले। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के।